आचार्य जी, साल का पहला चंद्र ग्रहण है, सूर्य ग्रहण अभी कुछ समय पहले ही लगा था, अब जो चंद्र ग्रहण है उसको लेकर मन में सभी के सवाल हैं।
जी बिल्कुल
मैं जानना चाहूंगी राशिवार चंद्र ग्रहण का क्या असर होगा। अगली राशि के बारे में जानना चाहूंगी, वृष राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है चंद्र ग्रहण?
बिल्कुल। देखिए, वृष राशि वालों के लिए भी कोई ये बहुत अच्छा लक्षण लेके नहीं आ रहा। तो वृष राशि वाले थोड़ा सा वाणी में संयम रखें, यहाँ पे ज़्यादा किसी के साथ उलझे नहीं। अगले आने वाले कुछ दिनों की बात कर रहा हूँ। और कुछ कार्य अगर उनके अभी कुछ करने की प्लानिंग है तो थोड़े दिन, पाँच सात दस दिन उसको लंबित कर लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अपने स्वास्थ्य का विशेष तौर से ख्याल रखें। अगर कुछ आपको आ, लगता है कि कोई मुझे तकलीफ़ हल्की फुल्की है तो उसको ऐसे ही नज़रअंदाज ना करें। उसके बारे में आप पूरा सही तरीके से जो भी आपको उसके लिए आ, करना है वो करें। चाहे डॉक्टर को दिखाना है दिखाएं, चाहे आपको उसके बारे में कोई दवा लेनी है वो लें, तो ये आप कर सकते हैं। और आप चाहें तो छोटा सा उपाय है, आप चाहें तो वो कर सकते हैं। इस ग्रहण काल के दौरान आप ओम नमः शिवाय इस मंत्र, पंचाक्षरी मंत्र का आप जाप कर सकते हैं, इससे आपको लाभ होगा।
जी।
आप हमारे santvani channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।